नमस्ती डियो वीवर्स आज के इस वीडियो में हम लोग आयोनाइजेशन चेंबर को डिसकस करने वाले हैं हम लोग उन्हें पिछले वीडियो में आयोनाइजेशन गौज को देखाता है उसकी मदद से हम लोग प्रेशर मेजरमेंट करते हैं आयोनाइजेशन गौज की मदद से हैं वहाँ पर जो है कुछ gas molecules जो है vacuum tube में एंटर करते हैं उसको जो है आयोनाइज करवाय जाता है वहाँ पर current की मदद से यह पता लगा जाता है कि कितना यहाँ पर pressure है है तो उसी प्रगार है कुछ scenario यहाँ पर भी है यहाँ यहाँ चमबर है चमबर बोले तो एक ऐसा चमबर जहां पर पहले से कुछ gases मौजूद होती है और उसी इंक्लोजर में जो gases होती है उनको जो है किसी radiation के तरों आयोनाइज करवाय जाता है और वहाँ current flow होता है आयोनाइजिंग current उसी की मुदद से जो है यह पता लगा जाता है कि intensity जो है radiation का वो कितना है या फिर particles का counting भी किया जाता है क्योंकि यहाँ पर amplifier है counting machine यह सब लगावा होता है ठीक है तो basically हम लोग थोड़ा यहां समझेंगे हम लोग उने एक paragraph लिखा है आयोनाइजिशन चंबर के बारे में कि तो आयोनाइजिशन चंबर इस यूज तो डिटेक्ट पार्टिकल्स इन एयर और तो डिटेक्ट और मेजर आयोनाइजिंग रेडियेशन ओके आयोनाइजिंग रेडियेशन को मेजर या डिटेक्ट करने में इसका प्रियोक किया जाता है आयोनाइजिशन चंबर का इसमें पार्टिकल दर पार्टिकल जो है यह डिरेक्शन या मेजरमेंट किया जाता है हर एक पार्टिकल दर पार्टिकल इसलिए इ दूसरा पार्टिकल डिडेक्ट करता है तो इसमें थोड़ा समय लगता है इट कंसिस्ट आफ ग्यास फिल्ड इनक्लोजर जैसा कि हम लोगों ने कहा आपको two conducting matter plates of electrodes of same ship is separated by the gap बेसिकली क्या है ionization chamber में कि यह एक ग्यास फिल्ड इनक्लोजर गरता है उस ग्यास फिल्ड इनक्लोजर में दो conducting metal plates लगे वी होती है जिसको हम लोग electrodes कह सकते हैं ठीक है और इसको एक gap से शिप्रेट किया, करके रखा जाता नहीं कि बेसिकली क्या होता है, यह जो electrodes की बात हो रही है, इसमें यह electrodes जो है या तो आपका petrol plates के form में होगी, या फिर coaxial cylinders के form में होगी, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि इन दोनों प्लेट में से कोई एक प्लेट जो है आपका जो विस्ल है जैसे की हम लोगो ने खाए गैस विल्ड इन-क्लोसर तो फो एक वैसल ही होता है तो हो सकता है वह जो है वैसल और लॉ- bombers लप्लेज्ट इस अप्लाइड़ बेट तो One of the electrodes may be the wall of the vessel itself, ठीक है, कोई भी एक electrode जो है, wall का vessel ही हो सकता है, माफ के जाएगा, जो vessel है, उसका wall हो सकता है, ठीक है, When gas between the electrodes is ionized by any means, मतलब किसी प्रकार का radiation उस पर fall करवा गया, या फिर electron पास करवा दिया गया वहां से, तो क्या होगा, जो gases है, वो ionized हो जाएगी, है न, positive negative ions में, ionized हो जाएगी, और जो हमारा opposite electrodes है, वो उसको attract कर लेगा, अर्थाद, जो cathode है, वो क्या करेगा, negative वाले को attract कर ले यहाँ ionizing current बनेगा, है न, और इसी ionizing current को measure करके यह पता लगाया जाता है, कि भाई, यहाँ पर क्या है, radiation का measurement हो रहा है, ठीक है, when gas between the electrodes is ionized by any means, okay, say by x-rays or by radioactive emission, the ions move to the electrodes, okay, of the opposite sign, है न, क्या कहा, gas को जो है, क्या करवाया जाता है, ionize करवाया जाता है, okay, और जो ions होते हैं, वो opposite signs के electrodes के पास move कर जाता है, thus creating an ionization current of micro ampere range, which may be measured by a galvanometer or an electrometer, okay, this current is a measure of intensity of radiation, हना, एक छोटा सा short note ionization chamber के regarding,